पहला कोशन है भोजन का पाचन मुख्यता किस अंग से शुरू होता है? तो इसका आंसर होगा मुह से. अगला प्रस्ण है मानव के सरीर में सबसे अधिक मात्रा में कौन सा तत उपाया जाता है? तो इसका सही आंसर होगा oxygen. अगला प्रस्ण है centigrade और Fahrenheit मापनी कहां पर एक ही पा से क्या होता है? तो नाइट्रोग्लिसरीन, डाइनामाइट में नाइट्रोग्लिसरीन होता है. अगला प्रस्ण है प्रत्वी तथा एनिगरस सुरी के चारों और चकर लगाते हैं. यह सबसे पहले किसने सीध किया था? तो इसको जो है सबसे पहले सीध किया था? कौपर नि बढ़ जाता है जिसके वजह से जो है खाना जल्दी पख जाता है अगला प्रस्ण है उसमा का सरवत्तम चालक कोन सा है तो जो है इसका सही आंसर होगा पारा अगला प्रस्ण है चावल को पकाने में कहां अधीक समय लगता है तो इसका सही आंसर होगा Mount Everest पर क्योंकि दाब कम होने के वज़ह से क्वातनांग घट जाता है और कम ताप पर ही जो है उबलने लगता है जिसके वज़ह से Mount Everest पर खाना बनाने में अधिक समय लगेगा अगला प्रस्ण है सीरका का रासाइनिक नाम क्या है तो एथेनोइक अमल या एसिटिक अमल एसिटिक एसिड अगला प्रस्ण है Milk of Magnesia क्या होता है तो यह Magnesium Hydroxide और Magnesium Hydroxide का उपयोग पेट की अमलियता को दूर करने के लिए किया जाता है अगला प्रस्ण है निम्न में कौन सी अस्रू गैस है तो क्लोरो पिक्रीन को अस्रू गैस कहा जाता है यानि आसू गैस कहा जाता है Newton की गती का पर्थम नियम क्या कहलाता है तो पहला नियम जो है जड़तू का नियम कहलाता है किसके द्वारा कोशिका को एक निश्चित रूप प्रदान किया जाता है तो इसका सही आंसर होगा कोशिका भित्ती पत्तियों को हरारंग किस कारण से प्राप्त होता है तो इसका सही आंसर होगा क्लोरोफ्लास्ट अगला प्रस्ण है कौन सा हर्मोन मानुए महिलाओं के प्रजनन्य में तेजी से वृधि करता है तो इसका सही आंसर होगा estrogen hormone किस में सबसे अधिक chromosome पाए जाते हैं तो इसका सही आंसर होगा teridofides लाइकेन किसके सूचक होते हैं वाईव प्रदूशन के अगला प्रस्न है सरुपर्थम किसने जीव विज्ञान सब्द का प्रियोग किया था तो लेमार्क एवंग ट्रीवेनरस ने जो है आपका सबसे पहले जीव विज्ञान सब्द का प्रियोग किया था अगला प्रस्न है प्रोटीन के पाचन में सहायक enzyme कौन सा है तो प्रोटीन के पाचक में trypsin एक सहायक enzyme के रूप में कारी करता है अगला प्रस्न है किसके एकत्र होने से मांग स्पेशियों में थकान होती है तो लैक्टिक अमल लैक्टिक acid के मांग स्पेशियों में जमा होने से जो है थकान उत्पन होती है अगला प्रस्न है समान यतह nucleon का नाम किसके लिए फ्रियुक्त होता है तो इसका सही आंसर होगा प्रोटोन और न्यूट्रोन क्योंकि ये प्रमानू के कैंदर में पाए जाते है अगला प्रस्ण है माइकोलोजी में किसका अध्यन क्या जाता है तो कवक का अध्यन क्या जाता है फंगस का अध्यन क्या जाता है अगला प्रस्ण है फाइकोलोजी में किसका अध्यान किया जाता है तुझ सेवाल का अध्यान किया जाता है अलगी का अध्यान किया जाता है फाइकोलोजी के अंतरगर अगला प्रस्ण है किस वाइमंडल में मिथेन उपस्तीत है विरस्पती गरह के जो है वाइमंडल में प्रशक प्रक्रिया है यानि एमिनो अमल मिलकर जो है प्रोटीन का निमान करते हैं और प्रोटीन का जब पाचन होता है तो फिर से एमिनो अमल में तूट जाते हैं विघटन हो जाते हैं अगला प्रस्ण है किसको वनस्वती विज्ञान का जनक कहा जाता है तो इसका आंसर हो अगला प्रस्ण है किस उत्तक द्वारा पादपों में जल के परिवाहन का कारी होता है तो इसका सही आंसर होगा जैलम उत्तक अगला प्रस्ण है सिंकोना पोधे के तने की छाल से क्या प्राप्त की जाती है तो कुनेन प्राप्त होता है जिससे की मलेरिया का इलाज होता है अगला प्रस्ण है कीटों के अध्यन को क्या कहा जाता है तो एंटोमोलोजी कहा जाता है कीटों के अध्यान को एंटोमोलोजी अगला प्रस्ट है फल विज्ञान के अध्यान को किस विज्ञान के अंतरगत रखा गया है तो फलों के अध्यान को जो है पॉमोलोजी के अंतरगत रखा गया है अगला प्रस्ट है पूस्प विज्ञान के अध्यान को क्या कहा जाता है तो niacrone का तार इसका जो heater का तार होता है वो niacrone का होता है अगला प्रशन है बीजली के walk में कौनसी gas भरी जयोती है तो इसका आंसर होगा argan क्योंकि argan एक अकारी ये gas है अगला प्रशन है किन किन धात्वों को मिला कर चुम्बक बनाया जाता है अलुम्नियम और निकेल को मिला कर जो है चुम्बक बनाया जाता है अगला प्रस्न है कौन सा पदार्थ जो केवल हमारे देश में ही पाया जाता है तो इसका सही आंसर होगा अवरक अगला प्रस्न है आग में कौन सफदार्थ नहीं जलता है तो इसका आंसर होगा अस्बेस्टस जो आग में नहीं जलता है अगला प्रस्ण है बर्फ पानी में क्यों तेरता है तो बर्फ का घनत्व पानी के घनत्व से कम होता है यानि कि बर्फ का घनत्व कम होता है और पानी का घनत्व अधीक होता है जिसके वजह से बर्फ पानी के उपर तेरता है मनुष्ची के आंसु में पाया जाता है तो sodium chloride अगला प्रस्ण है मनुष्ची के सरीर में कुल कितनी हड़ियां होती है तो 206 अगला प्रस्ण है किन किन धातूं को मिलाकर पीतल बनाते हैं तो इसका आंसर होगा तामबा और जस्ता यानि कौपर और जस्ता अगला प्रस्ण है सबसे कठोर अधातू कौन सी होती है तो इसका आंसर होगा हीरा अगला प्रस्ण है घाली के अंदर रात में चमकने वाला पदार्थ क्या है तो इसका आंसर होगा Radium अगला प्रस्ण है पानी किस गयस से मिलकर बनता है तो Hydrogen और Oxygen यानि H2O Hydrogen और Oxygen अगला प्रस्ण है कौन सपदार्थ पानी में जलता है तो इसका आंसर होगा Sodium अगला प्रस्ण है पत्यों का हरा रंग क्यों होता है तो इसका आंसर होगा Clorofil के कारण यानि परनहरीम के कारण अगला प्रस्ण है धर्मामीटर में चमकने वाला पदार्थ क्या होता है तो वो पारा होता है पीने के पानी में कौन सा गैस मिलाते हैं तो क्लोरीन जल को सुद्ध करने के लिए क्लोरीन गैस मिलाया जाता है जिवानों को नश्ट करने के लिए कौन सी गैस सुने पर आदमी हसने लगता है तो नाइट्रस अकसाइड यानि N2O नाट्रस ओक्साइड अगला प्रस्थ है क्लोरीन का प्रमानु कर्मांग होता है तो क्लोरीन का प्रमानु संख्या जो होता है वो 17 होता है और इसका संकेत होता है C L अगला प्रस्ण है सोडियम का प्रमानु करमांक जो है 11 होता है अगला प्रस्ण है अंत्रिक्ष यात्री को अकास का रंग कैसा दिखाई देता है तो इसका आंसर होगा काला अगला प्रस्ण है कोन एक आवेस्त रहीत कन है तो आवेस्त रहीत कन जो है न्यूट्रोन होता है इलेक्ट्रोन पर माइनस आवेस होता है प्रोट्रोन पर प्लस आवेस होता है और जो है न्यूट्रोन पर आवेस नहीं होता है अगला प्रस्ण है पोधे की आंत्रिक संरचना का अध्यन क्या कहलाता है तो सारीरिकी अगला प्रस्ण है किस रंग का पॉर्तनांग सबसे अधिक होता है तो बैंगनी रंग का अगला प्रस्ण है लेंस की छमता का मात्रक क्या है तो इसका आंसर होगा डायाप्टर लेंस की छमता को डैप्टर में मापा जाता है अगला प्रसन है रडार की कारी प्रनाली किस चिधान पर आधारित है तो इसका आंसर होगा रेडियो तरंगों का प्रावर्तन न्यूटन की गती के नियमों के अनुसार कौन सा कतन सचते है तो द्विति नियम से बल की परिभासा ग्याद की जाती है किसी पिंड के उस गुंधर्म को क्या करते हैं जिसे वह सीधी रेखा में विराम या एक समान गती की इस्तिती में किसी प्रावर्तन का विरोध करता है तो वो जड़त वो कहलाता है अगला प्रसन है लेजर की सिधान पर कारी करती है तो विकीरन का उदप्ती उतसरजन अगला प्रसन है दलदल में फसे व्यक्ति को लेट जाने की सलाह दी जाती है क्योंकि छेतरफल अधीक होने से दाब कम हो जाता है अगला प्रसन है बर्फ के टुकडे को आपस में दबाने पर दोनों आपस में चिफक जाते है क्योंकि दाब अधीक होने पर बर्फ का गलनांग घट जाता है अगला प्रसन है मोटर कार में सितलन तंद्र की सिधान पर कारी करता है तो ये समवहन के सिधान पर कारी करता है अगला प्रस्ण है एक टेलिवीजन में दुरस्त नियंतरन के लिए किस प्रकार के वेद्दूत चुम्बक वीकिरन का उप्योग किया जाता है तो इसका आंसर होगा लगू रेडियो तरंगय उन देशों में जहां लोगों का मुख्य खाध्यान पॉलिस किया हुआ चावल है लोग पीडित होते हैं तो बेरी बेरी नामक विमारी से जो विटामिन बी की कमी से होता है अगला प्रस्ण है प्रकास वर्ष होता है तो एक वर्ष में प्रकास द्वारा तै की गई दूरी अगला प्रस्ण है समूद्र की गहराई नापने के लिए कौन सा उपकरन प्रयोग किया जाता है तो इसका आंसर होगा फेदो मीटर अगला प्रस्ण है, कम्प्यूटर की IC चिप किस्पदार्थ की बनी होती है, तो वो सिलिकॉन की बनी होती है, अगला प्रस्ण है, अगर किसी वस्तु का फोकस अवतल दर्पन पर पड़ता है, तो उसकी छाया बनेगी अनंत, वह धातु जो अम लेवंग छार के साथ परतिक् निकालती है, तो इसका आंसर होगा जिंक, यानि जस्ता, अगला प्रस्ण है, कार्ये का मातरक होता है, तो इसका आंसर होगा जूल, अगला प्रस्ण है, प्रकास वर्स इकाई है, तो ये दूरिक इकाई है, अगला प्रस्ण है, एक ही प्रकार के परमानुओं से मिलकर बना पदार्थ कहलाता है तो इसका आंसर होगा योगी कहलाता है निश्चित अनुपात में मिलने से बनापदार्थ योगी कहलाता है अगला प्रस्न है किसी ध्वनी स्रोत की आवरिती में होने वाले उतार चलाहव को क्या कहते हैं तो डापलर प्रभाव अगला प्रस्न है कोई कन एक सेकेंड में जितना कमपन करता है उस संख्या को कहते हैं आवरिती वायू में ध्वनी की चाल 332 मीटर प्रतिस सेकेंड है यदि दा बढ़ा का दोगुना कर दिया जाए तो ध्वनी की चाल क्या होगी तो 332 मीटर प्रतिस सेकेंड यानि वही रहेगी पार्शेक इकाई है तो दूरी की अगला प्रस्ण है एक मात्र द्रव रेडियो एक्टिव तत्व कोन सा है तो इसका आंसर होगा फेरेंसियम अगला प्रस्ण है आवर्थ सार्नी में उपस्चित द्रव अधातू है तो द्रव अधातू जो होता है वो है ब्रोमीन अगला प्रस्ण है जिससे प सरल आवर्थ गती करते हुए कन के विस्थापन और वेग में कितना कलांतर होता है तो इसका आंसर होगा पाई बाई टू रेडियन अगला प्रस्थन है धुरुवन की घटना गुन है तो अनुप्रस्त तरंगों का अगला प्रस्थन है एक समान विद्दू छेत्र में रखा हुआ विद्दू दूइधुरू अनुभव करता है तो एक वल आघूर्ण अगला प्रस्थन है क्रिचोफ का धारा नियम आधारित है आवे संरक्षन के नियम पर व्यतिकरन उत्पन होने के लिए सबसे महतपूर्ण सर्थ क्या है तो इसका अंसर होगा स्रोत कला संबंध होने चाहिए अगला प्रस्थन है बोर मोडल के अनुशार इलेक्ट्रोन नाभिक के चारों और केवल उन्ही कक्षाओं में घूम सकता है जिसके लिए कौन ये संवेक का मान पूर्ण गुनज होता है तो H बाई 2 पाई के अगला प्रस्थन है जब प्रोटोन एवन नीट्रोन मिलकर नाभिक बनाते हैं इस क्रिया में कुछ उर्जा निकलती है जिसे क्या कहते है तो इसका आंसर होगा नाभिक ये बंधन उर्जा अगला प्रस्थन है पादप उत्तक में जैलम फ्लोयम किस प्रकार के उत्तक हैं तो ये अस्थाई उत्तक होते हैं अगला प्रस्थन है पत्ते में उपस्थित क्लोरोफिल के कैंदर में किस धातू का परमानू पाया जाता है तो क्लोरोफिल में मैगनेसियम धातू पाया ज तक किसे फूल खिलाने वाला hör्मोन भी कहा जाता है तो इसका आंसर होगा जिवरेलिन अगला प्रस्ण है मलेरिया फरजीवी तथा किस त्रेनी में रखा गया है तो फ्रोटो जोह किस त्रेनी में इसे रखा गया है मानों शरीर का रख्ट बेंक कहलाता है तो फ्लि tycker किस तत्व की इलक्ट्रोन बंदुता सरवाधिक होती है तो इसका सही आंसर होगा क्लोरीन द्विगंशी क्वांटम संख्या प्रदर्सीत करती है तो इलक्ट्रोन कक्षक की आवरिती को अमल राज तीन अनुपात एक में क्रमसह होता है यानि एक्वारेजिया में क्या होता है तो तीन भाग हाइड्रोकलोरिक अमल और एक भाग तनुनाइट्रिक अमल अगला प्रसन है किसे फ्रोटीन फैक्टरी के नाम से जाना जाता है तो राइबोसॉम अगला प्रसन है कौन सा चार डियने में उपस्थित नहीं होता है तो यूरेज किस समुदाय को वनस्वती जगत का एमफिबिया वर्ग कहा जाता है यानि उभैशर कहा जाता है तो इसका आनसर होगा ब्रायोफाइटा को प्राचीन काल में दही जमाने की बायो टेकनोलोजी की प्रक्रिया में निम्ण में किस जीव की अवस्कता होती थी तो जीवानवों की अवस्कता होती थी सुरी के प्रकास का कौन सा भग सोर कुकर को गर्म करता है तो इसका आनसर होगा अवरक्त किर्न जब आँख में धूल जाती है तो उसका कौन सा अंग सूज जाता है और गुलाबी हो जाता है तो इसका अंसर होगा नेत्र सलेश्मा आहर स्रिंखला में पादपोंद वारा प्रयूक्त सोर उर्जा होती है तो केवल एक परतीसत अगला प्रस्ण है निमलखीत विमारियों में से किस एक के उपचार के लिए इस्टेम कोशी का चिकित्सा का उप्योग नहीं होता है तो कैंसर के इलाज के लिए इस्टेम कोशी का चिकित्सा का उप्योग नहीं होता है अगला प्रस्ण है जुगनु किस परिघटना की वज़ा से सीथ प्रकास देता है तो रासाइनिक संदिप्ति अगला प्रस्ण है तेल का एक वेरल लगभग किसके बराबर होता है तो 169 लिटर के बराबर होता है किसने भारी जलकी खोज की तो भारी जलका खोज किया था H-C-U-R-E लेजर प्रिंटर में कौन से लेजर का प्रियुक्त होता है तो गेस लेजर का प्रियुक्त होता है कौन सा एक आरेख पवंदिसा और अवधी को दरसाता है तो जलवाईव आरेख अगला प्रस्ण है रासाइनिक रूप से रेसम के रेसे मुख्यत होते हैं तो प्रोटीन के बने होते हैं ताप विकिरन का कौन सा रंग उच्तम ताप निरुपित करता है तो स्वेत रंग सबसे अधिक ताप निरुपित का आता है अगला प्रस्ण है मेरू छती का उपचार किसके द्वारा निकलने की सांभावना है तो इस टेम कोशिका चिकित्सा के द्वारा अगला प्रस्ण है निम्न में कौन सी धातू इटाई इटाई रोग पैदा करती है तो कैडमियम धातू जो है इटाई इटाई रोग पैदा करती है बिग बेंग सिधान्द का प्रथम परमान किस ने दिया तो इसका आंसर होगा एडवीन हवल जल का घनत्व ताप के साथ साथ परिवर्थित होता है जिससे जल ये प्रानियों को ठंडे जल में रहने में मदद मिलती है जल का घनत्व किस ताप पर महत्तम होगा यानि अधिकतम होगा तो इसका सही आंसर होगा चार डिगरी सेंटिग्रेट इलेक्ट्रोन, प्रोटोन, निूट्रोन और पॉजिट्रोन इसमें से सबसे बड़ा कन कोन सा है तो इसका आंसर होगा इलेक्ट्रोन केलवीन स्केल में मानव सरीर का समाई नित आपमान कितना होता है तो 310 केलवीन और सेलसियस में 37 डिगरी सेलसियस या सेंटिग्रेट कौन सातत वो रासाइनिक रूप से धातू वा अधातू दोनों की समान कारी करते हैं तो इसका आंसर होगा बॉरॉन पेप्टाइड बंधन किसके बीच उपस्थित होते हैं, तो एमिनो अमल के बीच वयस्क मानव ढाचा कितनी हड्डियों पर आधारित होती है, तो 206 हड्डियों पर ट्रेकोमा रोग किस अंग से समंधित है, तो इसका आंसर होगा आँख कोन धातू होते वे विविद्दूद का कुछालक होता है, तो सीसा यानि लेड एक गुबारे में हड्डोजन वा ऑक्सीजन गेस के बराबर बराबर अनू है, यदि गुबारे में एक छेद कर दिया जाए, तो हड्डोजन गेस तेजी से निकलेगी, यानि हाइडोजन के स्तेजी से निकलेगा कपूर के छोटे-छोटे टुकडे जल की सतह पर नाचते हैं तो प्रीष्ट तनाव के कारण यदि दो उपगरह एक ही वृताकार कक्षा में चक्कर लगाते हैं तो उनके वेग समान होंगे फृत्वी की परिकर्मा कर रहे एक उपगरह से एक पेकेड छोड़ दिया जाता है तो उपगरह के साथ उसी चाल से फृत्वी की परिकर्मा करेगा यानि दोनों का चाल जो है बराबर होगा यंग परतियास्तता गुनांक का SI मातरक है तो Newton फ्रती मीटर स्क्वायर Candela मात्रक है जोती तिवरता का वह विज्ञान जिसका समंध जीवधारियों के अध्यान से होता है क्या कहलाता है तो जीव विज्ञान जूल किसकी इकाई है तो उर्जा की इकाई होती है मात्रकों की अंतराष्ट पदती कब लागू की गई तो 1971 इस्वी चमगादर अंधेरे में उड़ते हैं क्योंकि चमगादर प्रास्त्रब ये धोनी तरंगें उत्पन्द करते हैं मानव सरीर में उर्जा की उत्पत्ती क्या पहुँचा कर होती है तो कोसिकाओं में ऑक्सीजन पहुँचा कर सुष्टम जीवित कोसिका कोन सी है तो माइको प्लाज्मा जो एक जीवानु है ये सबसे छोटी कोसिका होती है कोन सा पोधा तनाचिद्रक कीट से खराब रूप से प्रभावित होता है तो गन्ना कोन सा राज ये तामबे का प्रमु खुतपादक है तो राजस्थान किस मिट्टी को सबसे कम जोतने की अवश्कता होती है काली मिट्टी सबसे बड़ी आखे किस अस्तंधारी प्रानी की होती है तो हीरन का होता है आज कारबन डायोकसाइड यानि सी ओटू के उतसरजन में सरवाधिक योगदान देने वाला देश कोन सा है तो सयुक्त राज अमेरिका किस उद्ध्योग में अबरक कच्चे माल के रुप में प्रियूक्त होता है तो विद्यूत उपकरन वाले उद्ध्योग में विद्यूत फ्रेश का विसकार किस ने किया था हैंरी सीले ने प्रेशर कुकर में खाना जल्दी पक जाता है क्योंकि प्रेशर कुकर के अंदर दाब अधीक होता है दाब बढ़ने पर जल का क्वातनांक बढ़ता है और दाब घटने पर जल का क्वातनांक घटता है मेंडरलिप के आवर्थ सारनी में तत्वों का वर्गिकरन का आधार क्या है? तो प्रमानु द्रभीमान किस खनीज से रेडियम प्राप्त किया जाता है? तो पींच ब्लेंड फोटोग्राफी में उपयोगी योगी क्तत्वों कोन सा है? तो सिल्वर ब्रमाइड फोटोग्राफी में उपयोगी योगी क्वों सा है? तो सिल्वर ब्रमाइड वाहनों से निकलने वाली प्रदूसित गेस मुख्यतह कौन सी होती है? तो कार्बन मोनोक्साइड भारत में मिथैन गेस का एक ब्लास रोत क्या है? धान का खेद मानव सरीर में यूरिया सबसे अधिक किस में होता है? तो मुत्र में पाया जाता है भोजन का उर्जा में परिवर्तन कोशिका के किस भाग में होता है? तो माइटो कॉंड्रिया में उर्जा का निर्मान होता है कोशिका सिधान्थ का प्रतिपादन किस व्यग्यानिक ने किया था तो स्लाइडन और स्वान ने किया था यूरेसिल किस में पाया जाता है तो यूरेसिल आरेने में पाया जाता है इलेक्ट्रोन माइक्रोइस्कोप में प्रकास का सुरोत क्या है तो इलेक्ट्रोन कीरन माचिस की तिल्ली के एक सीरे पर लगा मसाला निम्लखीत का मिश्रन है तो लाल फासफोरस और गंधक का मिश्रन होता है कौन सा उत्तक द्वित्यक वृधी के लिए जिम्मेदार है यानि मोटाई में वृधी के लिए तो इसका आंसर होगा केंबियम भारत में नर्मन वरलोग किस लिए परसीद्ध है तो हरीत करांती के लिए कौन सा उत्तक पादपों में जल के परिवाहन का कारी करता है तो जाइलम जल के परिवाहन का काम करता है कपास के रेशे पोधे के किस भाग में पाए जाते हैं तो बीजों पर अधिचर्मी रौम के रुप में स्रवन मूल किस पोधे में पाई जाती है तो जूसिया में पाए जाता है चंदन को समानियतह क्या माना जाता है आंसिक मूल परजीवी माना जाता है गन्ना और गेहु में किसके द्वारा प्रागन होता है तो हवा के द्वारा होता है जल में ध्वानी को मापने के लिए किस उपकरन का प्रियोग किया जाता है तो हाइडरोफॉन का उप्योग होता है गेसों के दाब को मापने के लिए किस उपकरन का फ्रियोग होता है तो मैनो मीटर रासाइन विज्ञान के छेतर में सर्व पर्थम नॉबेल पुरुसकार किसको प्रदान किया गया जे एच वांट हाफ को प्रोटोन की खोज किस ने की थी गॉल्ड इस्टीन ने नाभिक की द्रभ्मान संख्या क्या होती है तो नाभिक में उपस्थित न्यूकलियोन की संख्या को ही जो है द्रभ्मान संख्या कहा जाता है चट्टानों की आयू ग्याद करने के लिए रेडियो एक्टिव आयू अंकन में किसके समस्थानिका उप्योग किया जाता है तो यूरेनियम के समस्थानिक का आइसोटोन्स क्या होते हैं तो जिसमें समान संख्या में neutron पाया जाता है, उसे ही isotrons कहा जाता है Carbon Monoxide तथा nitrogen gas के gas emission को क्या कहते हैं, तो producer कहा जाता है उसको LPG में कौन सी gas मुख्य होती है, तो मुख्य रूप से उसमें butane होता है Kapoor को किस विधी द्वारा सुध किया जाता है, तो उर्धु पातन विधी से उसको सुध किया जाता है जल पर तेरने वाली धातु कोन सी है, तो sodium धातु जल पर तेरता है प्रकृति में मुक्त अवस्था में कौन सी धातु पाई जाती है तो चांदी पाया जाता है मुक्त अवस्था में कौन सी धातु ठो सवस्था में नहीं पाई जाती है तो जो है पारा नहीं पाया जाता है ठो सवस्था में एंटी मनी क्या है तो ये एक उप धातु है कौन सी धातु बिजली की अच्छी सुचालक होती है तो जो है चान्दी को बिजली का सबसे अच्छा सुचालक माना जाता है कौन सी धातु बिजली की अच्छी सुचालक है तो चान्दी जो है बिजली का अच्छा सुचालक होता है फोटोग्राफी में कौन सा उप्योगी ततु फ्रियूक्त होता है तो सिल्वर व्रोमाईड नीला थोथा का रासाइनिक नाम क्या है कौपर सल्फेट सबसे कठोर धातु कौन सी है तो धातु प्लेटीनम धातु सबसे कठोर होता है और सबसे कठोर पदार्थ हीरा को मना जाता है जो की अधातू है सफेद स्वर्ण किसे कहा जाता है तो फ्लेटीनम को सफेद स्वर्ण कहा जाता है विद्यूत वल्व का तंतू किसका बना होता है यानि फिलामेंट किसका बना होता है तो टंगस्टन का बना होता है कोन सी धातू अचालक की भाती ट्रांजिस्टर के रूप में प्रियुक्त होती है तो जर्मेनियम किन तत्वों के लवनों द्वारा अति सबाजी के रंग प्राप्त होते है तो इस्ट्रांसियम और बेरियम के द्वारा किस रेडियो धर्मी तत्वों के भारत में विशाल भंडार है तो थोरियम का विशाल भंडार है कलपक्कम के फास्ट ब्रीडर टेस्ट रियक्टर में कोन सा तत्वों इंधन के रूप में प्रियुक्त होता है तो यूरेनियम भारी जल क्या है तो एक मंदक समान ये किस्म का कोईला कोईला है बीटू मिनस कोईला हेलोजन से सबसे अधिक अभिक्रिया कोण करता है तो क्लोरीन फ्रकृती में सबसे कठोर पदार्थ कोण सा है तो हीरा कार्बन के दो अपरूप कोण से है तो हीरा और ग्रिफाइट कार्बन के दो अपरूप है लोहा पाये जाता है, आयरन पाये जाता है, संचायक बैटरियों में कौन सी धातू का प्रियोग किया जाता है, तो सीशा, वायुयान के निर्मान में कौन सी धातू उफ्यूक्त होती है, तो प्लेटीनम, पहला कोस्चन है, एडम उत्प्रेरत किस धातू का नाम है, तो इसका आंसर होगा प्लेटीनम इस्टील में कार्बन का प्रतिसत कितना होता है तो 0.1 से लेकर 1.5 प्रतिसत तक अलमुनियम का मुख्य अयस्क क्या है तो बॉक्साइड मायो ग्लोबिन में कौन सी धातु होती है तो इसका आंसर होगा लोहा समूद्र में सबसे अधिक मात्रा में कौन सी धातु पाई जाती है तो इसका आंसर होगा सोडियम कौन सी धातु जल के साथ अभिक्रिया करके ऑक्सीजन गेस पैदा करती है तो इसका आंसर होगा कैडमियम धातु की फ्रकृति कैसी होती है तो धातु जो है विद्दू धनातमक होता है पीतल में कौन सी धातु में होती है तो तामबा और जस्ता को मिलाकर जो है पीतल बनाया जाता है यानि कौपर और जस्ता को मिलाकर पीतल बनाया जाता है अकास का रंग नीला क्यों दिखाई देता है तो प्रकास के प्रकिर्नन के कारण अंत्रिक्ष यात्रिको अकास का रंग कैसा दिखाई देता है तो इसका आंसर होगा काला दिखाई देता है आखों के लिए असपष्ट द्रिष्टी की नियूनतम दूरी कितनी होती है तो पचीस सेंटिमीटर घरों में फ्यूज किस करम में जोड़े जाते हैं तो इसका आंसर होगा स्रेनी करम स्वतंत्र रूप से लटका हुआ चुम्बक किस दिसा में इस्थीत रहता है तो इसका आंसर होगा उत्तर दक्षिन दिसा नाभीक रियक्टर में मंदक की रूप में क्या प्रियोग किया जाता है तो भारी जल का प्रियोग किया जाता है सुर्य एवंग तारों से प्राप्त उर्जा एवंग फ्रकास का स्रोत क्या है तो इसका आंसर होगा नाभीक के सनलयन सुर्य मुख्यतह किन किन पदार्थों से बना हुआ है तो हाइडोजन और हिलियम से नाभी की रेटर सबसे पहले किस ने बनाया था तो इसका आंसर होगा फर्मी वाइमंडल की आदरताम आपने वाला यंत्र कोन सा है तो इसका आंसर होगा हाइग्रोमीटर विद्धुध धराकोम आपने के लिए कोन सा यंत्र प्रयोग में लाया जाता है तो इसका आंसर होगा एमीटर विद्धुध वल्व का फिलामेंट किस धातु का बना होता है तो टंगस्टन का बना होता है हेमेटाइट किस धातु का एस्क है तो हेमेटाइट लोहे का एस्क होता है जर्मन सिल्वर किसका मिश्टरन होता है तो जर्मन सिल्वर तामबा, जस्ता और निकेल का मिश्टरन होता है SI पदती में लैंस की इकाई क्या होती है तो डाय अप्टर जल की कठोरता कैसे दूर की जाती है तो sodium carbonate डाल कर जल की अस्थाई कठोरता का प्रमुक कारण क्या होता है तो calcium तथा magnesium के bicarbonate और sulfate सधारन काज किस किस का मिस्तरन होता है तो silika sodium silicate तथा calcium silicate का मिस्तरन होता है गुबारे में कोन सी गयस भरी होती है तो जो है हिलियम गेस भरा होता है पंचम बनाने के लिए कौन से कार्बन का प्रियोग किया जाता है तो ग्रेफाईट का प्रतेक किरिया के बराबर विफरीद दिसा में एक प्रतिक्रिया होती है यह न्यूटन का तीसरा नियम है तामबा यानि कौपर का सत्रू तत्व है तो गंधक उगता और डुबता सुर्य लाल प्रतीत होता है क्योंकि लाल रंग का प्रक्रिनन सबसे कम होता है रेडियो सक्रियता की खोज किसने की थी तो हैंडरी वेकेरल ने सबसे अधिक भेदन छमता किन किर्णों की होती है तो गामा किर्णों का पानी के अंदर हवा का बुलबुला किस तरह का वर्ताव करता है यानि व्यभार करता है तो एक अवतर लेंस की तरह इकाईयों की समस्त व्यस्ताओं में किस इकाई की मात्रा समान होती है तो विशीष्ट गृत वका यदि कोई मनुष्य समतल दरपन की और 4 मीटर प्रती सेकेंड की चाल से आ रहा है तो दरपन में मनुष्य का प्रतिवीम किस चाल से आता हुआ प्रतीत होगा तो 8 मीटर प्रतिस सेकेंड कारों ट्रकों और वसों के ड्राइबर की सीट के बगल में कौन सा दरपन लगा होता है तो इसका आंसर होगा उत्तल दरपन ऐसे तत्तु जिसमें धातुयं और धातु दोनों के गुन पाए जाते हैं वे क्या कहलाते हैं किसी स्रिंखला में प्राथमिक उभवोगता कोन होता है तो साकाहरी होते हैं किस में ध्वानी की चाल सबसे अधिक होती है तो इस पात में किसी स्रिंखला में प्राथमिक उभवोगता है तो साकाहरी होते हैं